स्वागत है आपका दप्रिंट के यूट्यूब चैनल पर पस्मंदा शब्द आजकल के एक पॉलिटिकल नारेटिव में काफी सुनने को मिल रहा है खासकर जुलाई में बीजेपी की एक नाशनल एक्जेकेटिव हुई थी जिसमें ये कहा गया था कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अपनी पार्टी के सारे लोगों को ये कहा था कि आप एक तरहां से जो डाउन ट्रॉडन है या जो डिप्रेस्ट सेक्शन ऑफ सोसाइटी हैं हिंदूस के अलावा उनकी तरफ एक आउट्रीच करें इसका अर्थ ये निकाला गया था कि प्राइम मिनिस्टर बीजेपी के लीडर्स और वरकर से कह रहे थे कि आप एक तरह से एक आउट्रीच करिए पसमंदा कम्यूनिटी की तरफ तो ये पसमंदा कौन है मुस्लिम कम्यूनिटी में उनका क्या दर्जा है और इसके साथ साथ बीजेपी के पॉलिटिक्स में वो कहां आते हैं इन सब सवालों का जवाब आज हमें देंगे हमारे एक स्पेशल गेस्ट फयाज एहमद फैजी जो की एक कॉलमनिस्ट भी है एक अक्टिविस्ट है उन् बहुत से लोगों को बात नहीं जानते हैं कि पस्मांदा कौन है यह उर्दू भाशा का शब्द है और यह एक इसको हम अंबरिला टर्म की तरुपे यूज करते हैं जो अगर सन्वेदानिक भाशा की बात करें तो उसमें जो OBC हैं SC हैं और ST हैं यह जो OBC, SC, ST से जो मुस्ल से स्टीम फेत के जो मुझाश कास्ट हैं इस्ट पस्मांदा को हम इसच्छ कहते हैं यह इन्डिजिनस हैं और कालंतर में किनी कारणों से यह अपना धर्म या मतांतर करके जो है इसलाम में आयए तो इनका विमर्श है यह उनका दुह-दर्द है इंडिया में दो तरह के मु पहुत नीजने कि बाइने और फ़ Ihnen या जो सवक्षकार समुदाये की हैं के लोग साथ सुछाइब करने वाड़ाई है kami मैं उनका कोई ना मार इसमें जैसे वहे हैं एक बहुत नाम है उस्ताद बिस्मिल्ला खान का वो सक्षकार समाज से थे जिनको भारत ने जो है देश की सरकार ने हमारे भारत रत ने दिया है और मैंने एक बार अपने इंट्रिवी में कहीं कहा था कि बिस्मिल्ला खान जिनको भारत रत ने दिया गया है वो अपने बेटे का रिष्टा किसी सयद की ल वो सोच नहीं सकते कि उनके लड़के की शादी किसी सेयद लड़की से हो सकती है तो सेयद क्या हुए एक तरह सेयद जो इसलामिक मैथलोजी या इसलाम का जो अपना सिस्टम है या मुसलमानों का जो है उसमें सबसे अट्मोस्ट पोजिशन मानी जाती है जो मुहमस साब थे जो इसलाम के परवर्तक थे उनकी सबसे छोटी बेटी के जो नस्र चली है जबकि इसलाम ये कहता है कि नस्र जो है पेट्रियर की इसलाम यह मानता है कि नस्र जो है मेल से चलती है यानि फादर से चलेगा लेकिन वहां जो है उनकी सबसे छोटी लड़की और जो अली से उनकी जो शादी होती है उनसे जो बच्चे हैं वो उनकी जो डैनेस्टी चली है वो जो दीने चलाता है उसके सहीत कहलाते हैं पर एक तरह से तो ये कहा जाता है कि हिंदू इसम में कास्ट सिस्टम है लेकिन इसलाम में जो मुस्लिम में वो फॉलो नहीं करते हैं ये मैं अगर एक सवाल मैं आप से करूँ कि आपको कहां से पता चला कि इसलाम में कास्ट नहीं है सोर्सा बताई कहां पढ़ लिया आपने कहां सुन लिया ये एक नेरेटिव चलाए गया अब एक तो देखिए मुस्लिम समाज को अश्राफ वर्ग लीड करता है वो जो नेरेटिव सेट करता है वो जो बात कहता है उसी की बात को मीडिया भी और बुद्धी जीवी भी सब लो अजलाफ और अरजाल तो ये अश्राफ जो है उसमें जो सेग सेट मगल पठाव उसके बाद जो वह बसे जाती है वह जलाफ में आ जाप जाती है जलफ का वह वाचन है जिसका मतलब होता असब भे लोग, अनकल्चर लोग, और एक रजील का बबचन अरजाल होता है, रजील का मतलब होता है निमन लोग, तो अश्राफ, अजलाफ और अरजाल के टेगरी को हम लोग पसमांदा कहते हैं, जी, और सनुविदानिक बाश्राम हम ने कहा कि जो OBCCST हैं, वो ब्रॉड से मुसलमान है, उनको उस तरह से नहीं होगा लूग, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि इस देश में मुसलमान मुसलमान होने के जितने नुकसान है, वो पसमांदा उठाता है, जो देस पसमांदा है, मुसलमान, हमारा हょ Hmm वो चायं माउम लिंचिंग में मार दिया जाए, कि वह सब हम उठाते हैं जितने फायदा है इस देश में मुसल्मान होने के सबस्रापवर्ग उठाते हैं कि जो मॉब लिंचेंग जो वाइलन्स ही बेच रहे हैं तो दंगा होगा तो हम तो पहले मारे जाएंगे जो एसी में बैठा वहां तक तो जाते-जाते आप जाएंगे है ना पहले जो सड़क के किनारे जो हमारी महिला बैठके पत्थर का वो एक्सिल बट्टा बना रही है वो दंगे की ज़द में पहले आएगी हम ट्रेन में चलने हैं माव लिंचिंग हमारी असानी से होगी जी है ना गुजरात का दंगा इसलिए ज्यादा हाइलाइट होग जानती है कि गुजरात के दंगे में जाफरी का नाम सब जानते हैं उसके लिए अच्छी बात है कहीं कोई होती है तो उसके लड़ना चाहिए लेकिन उसमें भुक्त भोगी हम होते हैं दंगे का रियाइबिलिटेशन के लिए जब गवर्मेंट प्रॉसस ले आती तो उसमे और अश्राफ का जो करेक्टर है उसका जो चरीतर उसमें जो है बहुत जस्टिस और न्याय नहीं है तो इसलिए वह हम उसको सफर करते हैं और वह आप इस पश्रूप से कोई भी मुस्लिम संगठन में आप चले जाएए चाहे मुस्लिम परसुनला बोर्ड हो या वक्त बोर मुस्लिम परसुनला बोर्ड में समझता हूं 1.200 मेंबर है उसमें एक दो ढूंड़े आपको भारती मुसल्मान नहीं मिलेगा एक अजीब विर्दमना इस देश में कि मुस्लिम परसुनला बोर्ड को गवर्मेंट भी और इस देश का जो इंटेलेक्च्छल तबका है वह भ तरना से मैनिफेस्ट करता है किस तरह से मतलब एक तरह से डिस्क्रिमिनेशन जो आप बात कर रहे हैं वो कैसे होता है देढ ist कि नमाज पढ़ता हूं अपने घर घर जो हमारा घर है तो मैं ईद की नमाज पढ़के बाहर निकलता हूं तो एक लंबी सी लाइन होती है भी मांगने वालों की वो सब उसमें जो है नट और ये जो है गोरिया इस तरह की जाती हैं मुसल्मानों की वो होती है ईद के दिन भी उनके तन पर जो है अच्छा कपड़ा नहीं है और उनकी हम्मत नहीं कि मसीद के अंदर गुश के नमाज पढ़ें पर ऐसा का जाता है कि नमाज पढ़ने के लिए तो आपके साइड में कौन है कौन नहीं है इसमें कोई भी भाव नहीं है तो देखें यह सब कही सुनी बाते हैं और आप देखें कि आहाम तोर से पसमांदा में जो दलित समुदाय के लोग हैं मसीदों में आम तोर से उनका प्रवेश भी नहीं हो पाता है वो उनकी हिम्मत नहीं पड़ती जाने की वो डरते हैं और मैं एक आजम गरम में जब मैं एसिस्टेंट प्रोफेसर था कि उनानी कॉलेज में उनानी मेडिकल उसका नाम इसलाम था तो वो सुषकार समुदा ऐसे थे और वो आजान देते थे लेकिन जुम्हे की दिन आजान देने के बाद वो जो है पिछले सफ में चले जाते थे नमाज पड़ने के लिए उनसे कहा कि जो आगे बैठे नमाज तो यह आपनी भाशा ही नहीं जी मिदा जाती हैं वो मस्धिदों में नमाज पड़ लेती हैं लेकिन वहां भी आप देहेंगे जितने बड़ी मस्धिदें जो शाही मस्धिदें या जहां पर जहां कि इमाम को प्रिविलेज हासिल है वहां सब अश्राफ कलास के मसल्मान आपको वहां इमाम मिलेंगे लेकिन वो मस साल जो पांच वक्त की नमाज है वो पसमानदा इमाम पढ़ाता है लेकिन एद और जुम्ह पढ़ाने के लिए अश्राफ आता है नमाज पढ़ाता है क्योंकि जुम्ह में और एद में बड़ी भीर होती है तो भीर को और इट करेंगे लेकिन ऐसी कोई मस्सिद आप हमको नही नहीं दिखाएंगे इंडिया में नहीं मिलेगे आपको जहां साल बर अश्राफ मौलाना नमाज पढ़ा है और एद बकलीद की नमाज ये जुम्ह की नमाज कोई पसमानदा पढ़ाता है तो ये खुले आम डिस्क्रिमिशन है हम देखना नहीं चाहते हैं या हम देखके आं ब्रामनों से हमने सीख लिया हिंदूों से सीख लिया एकजाल से रह रहे हैं ऐसा नहीं है यह से लेकर अरब इरान से लेकर हैं वहां के समाज में भी मुझ निच्टा इसलिए मुहमद साब को डिस्क्रिमिशन उनका ज्यादा तर जो है ना बर्थ बेस जिसको कहते हैं रेस लेकिन उनके जाने के बाद से पहला खरीफा जब बनता है तो वह अन दे ग्राउंड अफ रेस बनता कि कुरेशी खरीफा होगा अब आप पर लिके डॉक्टर इंजिनर सकते हैं मैं आप की तरह जो जैनलिस्ट बन सकता हूं पर लिके लेकिन मैं सयद या फिर मैं कुरेश नहीं बन सकता हूं पर लिके तो यह बर्थ के डिस्क्रिमिशन है इसी को रेसीजम का सिजम कहते हैं अब बीजेपी का एक तरह से पूरा आउटरीच चल रहा है जो बिहार और उत्रप्रदेश के पास मांदाज है आप उसको किस तरह देखने हैं क्यों बीजेपी कोशिश क कर रहा है कि वो इनकी तरफ जाए या वो उनके वोट बैंक बने इसके पीछे आपको क्या लगता है क्या है कि मैंने इस पर एक आर्टिकल लिखा था मोधी की पसमांदा नीती पर आई-चोक ने उसे पब्लिश किया था मैं उसमें इसको डिटेल लिखा मैं शौट मैं आप बिल्कुल एक तो यहां लोग मानते ही नहीं कि हमारे जात पात है उच नीच है तो भारती जनता पार्टी एक पॉलिटिकल पार्टी है इस्पेशली मोधी जी से आपके उन्होंनों उनको लग रहा है कि नहीं जैसे उन्होंने हिंदू समाज में समाजिक नया के प्रश्ण इस तरह से हिंदू समाज में हमने सोचल जैस्टिस की बात की और बहुत जो डाउंट्रोडन हिंदू थे सबार्टन थे या जी हमारी तरफ जुड़े अगर मुस्लिम समाज भी हम समाजिक नया की बात करते हैं तो हमें मिल सकता है उनके पॉइंट रफ्यू से मैंने यह भी उनका अपना कॉंसेप्ट है सबका साथ सबका साथ उसके हिसाब से वो कर रहे हैं दूसरा अगर वह पॉलिटिकल पार्टी की हैसे तो वो नए वोटर तलाश कर रहे हैं तो उनकी पॉलिसी दूसरा हम इसको लेकर एक्साइटेड है या खुश है इसलिए एक आदमी जो धैसे हम पिरित हैं हम आरा जो लेकर साइब उसके पहना है वे इसक Europeans वह फाश माना के वथा हुभित मिल्या के तो को दिन पने लग्वार्य है तो हमारी जो कुल्ची होथा होता है कि साभ हम उर्दू नहीं बोल पाते हैं तो अच्छी उर्दू वोद हमारे डिए जा तो यह जो रिशियल और कास्ट बेस्ट जो डिस्क्रिमेशन भी है उसके अगेंस हम इस्ट्राइब कर रहे हैं मेहनत कर रहे हैं और सोसल जस्टिस से वह तो परदान मंत्री ने जब यह पहल किया है अब देखिए उनके पहल करने से यह फायदा हमारा यह कम से कम पस्मांदा लोग जानने लगे हैं है ना कि हाँ यह है मुस्लिम समांदा मिनिस्टर की जरूरत है तो हमारा विमर्स निकल के उपर आया था हम इसको बहुत पॉजिट मुस्लिम वोट वह पस्मांदा अब तक जो सेकुलर पार्टियों का वोटर रहा है उत्तरपदेश की विदान सवा में गांती है और शूची चीजा है जेस्टिस की डिमांड है नयाएं की डिमांड है वो सिर्फ मैं हमेशा एक बात कहता हुं कि इस देश के तता कातित जो या secular liberal जो intellectual है उनको देस secular चाहिए और समाजी के लिए को और हिंदूर के लिए मुसलिम समाज में समाजी की बाते हैं एची बात नहीं Rechts के लिए न पस्माधा समाज के लिए इस कि ल समाजी की नया STABLISH होना क्या हुँए से कुलर रूप में होना चाहिए उसका बाकit ऐसा नहीं कि आप सिर्फ हिंदू समाज में समाज इकनिया करें और सिख को और जो मुस्लिम को और जो क्रिश्चन में भी इस तरह की चीज़े हैं उसको आप नहीं को नहीं करें तो यह बहुत जस्ट और जस्टिस की बात है तो उनका स्टे़स पुरे कम्यूनिटि में है स whatsبة निएं में क्या होगा देखी अच्छी बात है जो मित बना हुआ है और एक सेकुलर देश यह और पर जागा है मैंने अपने आर्टिकल में भी बात कहीं थी कि यह एंटी मुस्लिम का लेबल जो लगा है अपने कोशन अच्छा कि उसे मुझे बात याद आगी वह भी धुल जाएगा यानि बीजेपी के उपर जो लेबल लगा है वह भी धुल जाएगा जब उसको मुस्लिम ओड देंगे या जो पसमांदा को वह जब अपने उस पार्टियों में जगा देगी या जो भी राजनीती के इतबार से जैसा एक सिस्टम है संगठन में जगा देना और जब सरकारें उसमें जगा देना तो यह एक तो अच्छी बात हो जाएगी अगर भारतिय जनता पार्टी का वह जो को पसमांदा समाज ने समाजबादी पार्टी को उत्रप्रदे attended की एलेक्शन में और उन्हों ने चली सरकार नहीं बनी संगठन में तो जगह देना चाहिए। हम यादो से जादर हमरी आबादी जादा सोलह प्रतिशत गे आजज-बढार्टेस में पसमांदा बसते हैं और तुर पर क्यों जूड़ेगा जिस तरह से यंदू कस्थ भारतीय जनता nuovo से यंद्धू कार्ष्ट भारतिय जनता पार्टी ह identify से जुड़ा हमारी जाएगी ऐ वहां जाएगी तो यह ओगा ऐसा नहीं है और वो जब अगर जब आप में पुछा कि अगर वो ब्युज़ा पी पीबाट देता है तो मुस्लीम समाज में उसकी क्या प्회 QUEDo कि अगर हमें मुसल्मान मानता अपना भाई समझता है तो home नहीं मुसल्मशनलाब नीती नियधारा जहां आप करते किमिए मतरसे के दर्भान भी हमाया कोई दली बाप मानमदा आपको साथ जुड़ेंगे और एक बात करें कि मैं इसका करूंगा कि हिंदू और पसमांदा पिछले 5000 साल से अगर इस मान लिया जाए कि 5000 साल से भारत है तो 5000 साल से से एक साथ रहने के अपने तमाम विभी नटाओं के बाद इतने डिफेरेंसे थे चाहने लैंग्वेज का डिफेरेंस हो कल्चर का डिफेरेंस उसके साथ रहने का और आदी है भले ही वह कुछ समय पहले मुसलमान हो गया लेकिन खुब आराम से मिल जूलके रहता है तो पहले की बहुत अच्छी बनेगी और एक जो हम एक से कुलेजर में इसकी बहुत अच्छी बनेगी कि हाँ जब 90% मुसल्मान के अगर कोई पार्टी बात करती है तो एंटी मुसलिम कैसे हो जाएगी लेकिन काफी लोगों का यह भी कहना है कि आपका व्यू है यह तरह से बायस्ट है है जो मेरी सफ्रिंग है मैं मेरी माता बहुत थी एक बंगाल से है वह और वह मतलब बहुत कहते हैं बहुत पैसे वाले घर से थी मेरे नाना जी बहुत पैसे लेकिन वह मेरे पिता जी टीचर थे लडी ग्रेट के टीचर तो वह हाई स्कूल के बच्छों को बढ़ाते थे त मैं थुदधा तबावुक हो जाता हूँ हमारी माँ एक चरपाई पर हम तीन भाईबैनों को लेके लाट में सोती थी परसाथ तो वो मैंने देखा है वो दर्द को तो मैं रात भर वो जाकती थी और कप्रेल का घर ता हमारा पानी टपकता था तो कभी हमारा पैर ठीक करती थी कभी हमारे छोटे भाई का तो इस दुख को हम रोते हैं और हमें जहां जगा मिलता हम कहते हैं तो आप उसको संगी कह दें या भाजपा कह दें तो यह आप है आप जो चाहें जुनू का नाम खिर्दी खिर्दी का नाम जुनू रखा जो चाहे आपका हुसन करिसमा साथ करे आप जो कहले हम अपना दुखदर्द रो रहे हैं अब आपको लगता है देखिए जो हिंदू की बात है या पसमांदा एक्ता की बात है इस देश में वो सदियों से साथ रहे रहे हैं उनका फेथ कुछ भी है और भारत एक इतना सुन्दर देश है यहां सब साथ रहने क्या भ क्ल्चर यहां ओर कुल्चर तो पसमांदा उसी कंट्र का है तो मैं उस बात को कहता मुसरी मुसलमान बनाना हैं जैसा हम बटा रहे हैं हम भोजपूरी मैं मेरी मदर बोoshपूरी है तो मैं जूट बोलना है उर्दु मैं मज़ए की बात बता हूं आंधरपरदेस में में अंधरपरदेश में एमडी कर रहा था ले प्रकाशन डिस्ट्रिक है में वहां गया था तो मैंने पुछा कि आपकी मदर कैया है आपकी भाषिभाशा क्या है तो उसके बगल कल गभा घड़ा था उसने तetch जो में उस पेज़ता पूछ तो उसने का हाँ हमारी मदर टन्re चोड़ है तो वह मुझे का यह मदर असलों कि बात तुने हिंदी में का कंफिर्म दों में कि और तरह मैं व में सOR संगी कह ले वो कह ले दुसरी चीद में भारतिय जनता पार्टी को जो है मुझे लग रहा है कि उसका असर भी दिखाए देगा बिहार में पसमांदा को मंत्री बनाए गया कंचा है तो आपको लगता है कि मैं भाजपाई हूं या शंघी हूं इसमें कोई बुरी बात तो सब्सक्राइब कोई बात नहीं करता है अब भाजपाक से मैच करता है तो उससे क्या फर्क परता है का सेंसस जो मुस्लिम औपीची के लिए इस पर आपका क्या कहना है बिल्कुल का सेंसस होना चाहिए अब यह समाजी की नहाय को करने के लिए हमारे पास पता होने चाहिए कौन किसकी संख्या क्या है कैसी है हम उन्हें 31 की जनगरणा से काम चला रहे हैं लेकिन हम इस मामले में भी हम कहते हैं कि पहले अगर पूरी पूरे भारतिय समाज की कास्ट गिंती करना मुश्किल हो रहा तो पहले मुसलिम समाज के सब्सक्राइब गिंड़ो उसके पीछे मेरा लॉजिक है कि हिंदू समाज में सब्सक्राइब किया गया है एक अच्छी दिशा में मुसलिम समाज में बिल्कुल जी रहे तो पहले मुसल्मानों की जाती हो गिंती कर लो फिर हिंदों की करना अगर संभर नहीं पारा है लेकि सब्सक्राइब नेकिन्य हो अरी जो कास्ỉ लानर्गों कास्रीया और मुसलिम समाज में आएगे तो हमारे दली तो हमारे हमारे जो आदिवासी हैं जो हमारे सुडूल कास्ट हैं या हमारे सुडूल ट्राइब हैं उनकी गिंती नहीं होती है तो यह शेवर होना चाहिए कि कि पूरे की एक तो पूरे पहसरों को मिली रहा है एक बात बता हूं जब रॉत द्रॉप्ट एसेंबली की मिटिंग चल लोग थी जब सम्विधान बनाया जा रहा है तो उसमें सब अशराफी थे उन्हों ने बड़ा बुरे शब्दों में आरक्षान को डिपाइन किया है कि कुट्टे की हड़ी है भीख है और हमने भी बच्पन से उर्दू मीडिया में इस्टेक्वात कि है हमको आरक्षान नहीं चाहिए और यह है वो मुसल्मान में सब बराबर हैं देखिए उसमें 341 का पारतीन उसके बाद मंडल कमिशन आया मंडल कमिशन ने सेकुलर रूप में OBC को आरक्षान दिया है यानि उसमें जो मुसलिम धर्मावलन भी पिछ रहे हैं दली थे हैं वो भी उसमें आ गए सुडूल ट्राइब को पहले से मिल रा था आपने देखा उसी वक्त मंडल कमिशन लगा है तो जो अश्राफ क्लास है जो मुसलिम समाज को लीड करता है उसने आरक्षन मुसल्मानों की आरक्षन की बात को शुरू कि आप लोगों ने देखा होगा उसमें कि जो है मुसलिम समाज को लीड करता है पसमानदा में एजूकेशन होना तो यह चाही था कि जो मुसलिम सम तो वहां से उन लोगों ने मुस्लिम आरक्षण का खेल खेला पहले आरक्षण जो है कुट्टे की हड़ी है इस तरह की टर्म से उन्होंने एक लेक भी लिखा इस पर मौलाना आजाद के उपर हमने लेक लिखा उसमें ने उसका उसकी चर्चा किया है अब पसमांदा भी जिस भी धूप में दिल्ली में आके नारा लगा रहा है कि मुसलमानों को आरक्षण दो, मुसलमानों को पते ही नहीं कि पहले से उसको वीसी का और इस्टी का आरक्षण मिल ला है तो इस तरह का जो अश्राफवाद हमारे उपर है हम पहले से आरक्षण में आ जो 90% मुसल्मान क्टेगरी में आ गए तो कौन से मुसल्मान है जिन के लिए अरक्षन मांग रहे हैं और धर्म के नाम पर तो अरक्षन होगा नहीं तो अश्राफ वर्क का डिमांड ही ऐसा होता है जो मारी नहीं जासा कि वो धर्म के अदार पर अरक्षन चाहिए उसको और में 341 की भी बात कर अब इनको मुसलिम आरक्षन नहीं चाहिए क्योंके बाइजन खुद आरक्षन में आ गए वहना पहले कितने स्पीज दिये कि मुसल्मानों को आरक्षन कि किसको दोका दे रहे हुआ जब आरक्षन तो उसको मिलेगा ना जो सोश्य एकनामिक अधार पर जो पीछे रहे जात काम आरक्षन यानि हमको सुडूल कास्ट का भी आरक्षन दिया जाए अगर महोदी जी की नियत सही है तो वह इस तरह की ऐसी डिमांड कर रहे हैं जो माना जाता है कि यह बड़ा मुश्किल काम है तो मैं यह अश्राफ और के चारा उसमें थोड़ा से हिंदू मुसल्मान ब बंदिल लगी उसके उपर यानि इस वक्त मैं समझता हूं इसाई और मुसलिम दरित बाहर है उसमें उसमें किया जा तो कटेगरी बदलने की बाद हम और तो होना यह चाहिए कि में जो विसंगतिया है वह दूर करना चाहिए बहुत से हमारी ऐसी जातिया है जो बिस्टेड के इंदर के लिस्ट में राजीओ के सब्सक्ति बहुत से हमारे जैसे में हमारे स्विक्राइव में फट्राइब में करेंगे यह नहmana या कंप नृए यह चौन पर। तो वो उसमें असानी से हम लिस्ट में दाखिल करवा सकते हैं लेकिन जहां दर्वाजा बंद करना है बंद है उसको खोलना और यह फैलाना कि मुस्लिम दरीतों कर जूट बात वह भी सिका है काटेगरी बदरने की बस बात लेकिन अश्राफ और इसको आज इसलिए हवाद है कि उसमें हिंदू मुसल्मान होता है श्राफ और का शुरू से देश में रहा है कि वो हर चीज में हिंदू मुसल्मान करता है कॉमनिलिजम को लेके आता है उसको बंदे मातर में भी हिंदू मुसल्मान दिखता है अब यारक्षा में तो दिखेगा यह दिखेगा तो इसमें जो भी इस तरह के समुधा है कि नाम से वहां पे हमें सोसल जस्टिस की शुरुआत घर से शुरू किया जाए अगर आपको लगता है कि मुसल्मानों में तो मुस्लिम परसमार बोर्ट से आप शुरू कीजिए आप सरकार से लड़ाने के लिए हमें इस तरह की बात कर रहे हैं जी मैं एक आखरी प्रश्न करूंगी कि आपने कहा कि बीजेपी के तरफ अगर पसमंदा जा रहा है तो इसमें कोई मतलब ऐसी कोई बात नहीं है आप इस बैक्गराउंड में नुपु शर्मा की को कैसे देखते हैं जो यह पूरा उन्होंने जो एक कॉमेंट किया था प्रॉफिट मुहमेद पर उसके बाद बीजेपी का काफी लंबे समय तक उस पर को रियाक्शन नहीं आया था और बाद म किसी डार्मी भाना आहथ करता है यह अच्छी बात नहीं है और हमारे हाँ इसके लिए कानून है दो सो पंचानबे ए है शायद अगर मैं सही हूं तो आप उसको करेक्ट कर लीजिएगा वो इस तरह के धार्मिक भानों का आहत करने के लिए कानून है अब बलास फेमी उसको फांसी दे दो ये कर दो ये पाकिस्तान नहीं है ये साओधी अरब नहीं है यहाँ पे एक सिस्टम है आई हमारा एक सिस्टम है मसमांदा इस देश का उस सिस्टम पर भरोसा करता है उसकी कोई भी गलती करता है चाये उन्हीं हुझार मांसिक्ता में जीता है और हमें हमें योगीन फ्यूडल मानसिक्ता में रखता है वो इसलाम के कार्डिंग में नहीं चलता है ठीक है ना और यह जो आहनते रसूल की बाद इस पर एक बात करे दूँ टेक्निकल चीज़े हैं देखिए कुरान में अगर हम मुहम्मद अनकी शरीयत और इसकी बात कर तो कुरान में बहुत सी चीज़ों की सजाएं लिखी में जैसे चोरी करने पर हाथ कार देना या और भी जो ताजीरात है उसमें लिखे हुए लेकिन यह जो आहनते रसूल यानि गुस्ताखे रसूल यानि प्रोफेट को अपमानित करना इसके कुरान में आयत है कि आपका कोई अपमान करता है तो आप इसकी चिंदाना को इसके लिए हम काफी है यानि वहां पर भी कानूर बन सकता था कि जो मौम्मद को बत्यमी जी करो उसको मार दो कार दो यह बाद में इसलामिक फिक्म में जोड़ा गया और उसकी चीज़ है और द आहत करें तो भारतियenne में और यहां जो लाओ नॉर्डर में जो कानून कि है शरिया कि हिसाप से नहीं और मनुस्मीर्ती की हिसाप से नहीं होना है हमारे साथ बाचीप करने के बहुत-बहुत धन्यवाद थ्ञेंक्यू वौचिंज गॉ realistically